धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। फिर से एक बार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं विधायकों से जुड़ी हुई तीन तस्वीरें आपके सामने रखने जा रहा हूं। पहली तस्वीर में दिखाएंगे कैसे भाजपा का विधायक और भाजपा का सांसद आपस में गाली गलौज कर रहे हैं, और सिर्फ वही गाली गलौज नहीं कर रहे हैं, उनके जो समर्थक हैं वो तो उससे भी दो कदम आगे जा रहे हैं। इस पूरे मामले को लेकर वहां मौजूद ऑफिसर और पुलिस वालों के किस कदर हाथ पैर फूल गए और उसके बाद बाहर निकलकर मीडिया के सामने किस तरीके से एक दूसरे को बेईमान बेईमान बता रहे हैं। दूसरी खबर में आपको बताएंगे कि भाजपा के एक नेता का अश्लील वीडियो वायरल हो गया है, जिसमें वो एक महिला के साथ अपनी पार्टी के ऑफिस में रंगरलियां मनाते हुए कैद हो गया कैमरे के अंदर। इसके बाद पूरे मामले में भारतीय जनता पार्टी ने चुप्पी साध ली है और जो क्रांतिकारी पुलिस है उत्तर प्रदेश की, उसको सांप सूंघ गया है। ऐसा लग रहा है कि वो रहती ही नहीं है उस जगह पे। इसके अलावा तीसरी तस्वीर जो हमारे पास आ रही है, जिसमें भाजपा के एक सांसद और एक पार्षद यानी कि सभासद को एक साल की सजा सुनाई गई है अदालत के जरिए। ये तीनों खबरें वो खबरें जो भोंपू मीडिया के दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकार आपके सामने नहीं लाएगा। क्यों नहीं लाएगा वो आपको भी पता है, बार बार बताने से कुछ फायदा नहीं है, लेकिन इधर उधर की बात फिलहाल छोड़ते हैं और शुरुआत करते हैं खबर के साथ। तो पहली तस्वीर आपके सामने रख रहा हूं जो आ रही है बलिया से। बलिया वही बलिया जो पिछले दिनों खूब सुर्खियों में रहा, देश ही नहीं पूरी दुनिया के अंदर की वो तस्वीरें आ, सब लोगों ने देखी, जहां एसडीएम की मौजूदगी में, क्षेत्राधिकारी यानी कि सीओ यानी कि डीएसपी की मौजूदगी में भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक से जुड़े हुए गुंडे ने सरेआम एक शख्स की गोली मारकर हत्या कर दी और उसके बाद फिर फरार हो गया और वीडियो वायरल करके अपने आप को बेकसूर बताने लगा। और वहां का जो विधायक है सुरेंद्र सिंह, जो बैरिया विधानसभा सीट से विधायक है, उन्होंने कहा ये तो बेचारा इनोसेंट है और अगर मैं इनका साथ नहीं दूंगा ये तो ठाकुर पे अन्याय हो जाएगा, जुल्म हो जाएगा। जी हां, उसी बलिया की मैं बात कर रहा हूं जहां से सांसद वीरेंद्र सिंह मस्त हैं, जो अपनी बयानबाजियों के लिए जाने जाते हैं, बहुत सारे बयान देते हैं, पर फिलहाल अभी उनका वो चित्रण आपके सामने रखते हैं कि कैसे वो एक मीटिंग के अंदर एक दूसरे की माँ बहन मतलब गाली गलौज करने लगे हैं। जिला विकास समन्वय एवं श्रवण समिति की मीटिंग चल रही थी, उसी के दौरान यह हंगामा हुआ। पहले सांसद और विधायक आपस में गाली गलौज करने लगे और फिर उनके जो समर्थक थे वो एक दूसरे से हाथापाई करने को उतारू हो गए। जरा विस्तार से तस्वीरों को देख लीजिए।
सारे लोग तो हटे हुए थे, सारे लोग हट गए थे तो फिर उन सब को जाकर बैठने की क्या जरूरत?
कहाँ गेलै?
देख लिया आपने, इसके बाद हंगामा खड़ा हो गया और मीटिंग का बायकॉट करके विधायक सुरेंद्र सिंह बाहर निकल गए और उन्होंने बाहर निकल के कहा कि पता है सांसद ने 25 बीघा जमीन कब्जा ली है, बेईमान है, मैं ये मुद्दा उठाने जा रहा था, इसी वजह से मीटिंग में हंगामा कर दिया। यानी कि विधायक अपने सांसद को बेईमान बता रहा है, 25 बीघा जमीन कब्जाने वाला बता रहा है। सुन लीजिए उन्हीं की जबानी।
वो चाहता है उसी को जो है बैठक में वही बैठेगा। ये मेरे सिद्धांत और विचारों के खिलाफ। बैठक के लिए एक, एक सूची होती है, सूची में जो लोग चिन्हित है उन्हीं को बैठक में रहना चाहिए। और जो है अनावश्यक अपने लोगों को बैठा करके जो है हम अब कोई विधायक तर्क कर रहा है तो अब सब बोलने लगते हैं कि क्यों बात कर रहे हैं। नहीं, ये कोई बात हुई नहीं। दिशा की बैठक में एक सूची होती है, सूची के अनुसार जितने लोग निश्चित होते हैं उतने लोगों को बैठना चाहिए। और जो है अध्यक्ष जो है मनमानी करता है खुद जो है अभी शिवपुर शिव बाबू के शिवपुर के बेईमान आदमी जो है पच्चीस बीघा खेत अपना हड़प लिया है। अभी मैं विषय को उठाना ही वाला था, तब तक जो है अब पीछे सब ये करने लगे सब। तो ये अरे दादी जी हमारे बलिया के सांसद जी हैं, और कौन है, हैं?
कौन अध्यक्ष अध्यक्ष जी कौन है वो?
सुन लिया आपने, ये विधायक सुरेंद्र सिंह हैं जो यहाँ की बैरिया विधानसभा सीट से विधायक हैं। इनका एक कमेंट मुझे बड़ा दिलचस्प लगता है, वैसे तो इनके बहुत सारे कमेंट्स हैं, इन पे एक पूरी डॉक्यूमेंट्री फिल्म तैयार की जा सकती है, लेकिन जानते हैं इनका वो कमेंट कौन सा है? जब कुलदीप सिंह सेंगर पर बलात्कार का आरोप लगा तो पता है इन्होंने क्या, अरे कोई शादीशुदा का बलात्कार करता है क्या? मतलब इनको बलात्कार करने के लिए भी कंवारी लड़कियां चाहिए। सोचिएगा ये क्या कहना चाह रहे थे। तो इसके अलावा तो और बहुत सारे बयान हैं, खैर इनके फिलहाल इस सारे बयानों को छोड़ देते हैं और अभी आपके सामने रखते हैं कि सांसद महोदय जो वीरेंद्र सिंह मस्त हैं, जब वो इस मीटिंग से बाहर निकले तो उन्होंने क्या कहा कि साहब ये अधिकारियों पे दबाव बनाते हैं और ये हम पे दबाव बनाते हैं और हमको इनके दबाव में काम नहीं करेंगे। सुन लीजिए उनकी ज़बानी।
पार्टी लेवल पे भी समाधान।
वो पार्टी वाले जाने, पार्टी वो कई पार्टी में जा चुके हैं, कांग्रेस पार्टी में जा चुके हैं, दबा मंच में जा चुके हैं, बसपा का सपोर्ट कर चुके हैं। अब विधायक हो गए हैं तो बीजेपी से विधायक, पार्टी डेमोक्रेसी उनके लिए कुछ मतलब नहीं।
ठीक है। अ, सर अब इससे इतर हटके।
सुन लिया आपने, सांसद महोदय ये बता रहे हैं, ये वीरेंद्र सिंह मस्त वही हैं कि जो वहाँ कह रहे थे भदोही से जो ज्ञानपुर सीट से एक विधायक हैं विजय मिश्रा, उनके बारे में कह रहे थे कि मैं जो है गुंडों का क्या हल करता हूँ, कैसे उनको जवाब देता हूँ। तमाम तरीके के बयान हैं, किसानों को लेकर किस तरीके की बयानबाजियाँ इन्होंने की। एक लंबी फहरिस्त से अगर रखूँगा तो खबर बहुत लंबी हो जाएगी। इस दौरान आपको ये भी देखना चाहिए कि वहाँ मौजूद जो पुलिस वाले हैं, जो अधिकारी हैं, वो किस तरीके से भागे भागे फिर रहे हैं। भाई बीजेपी का सांसद है, बीजेपी का विधायक है, और बताया ये जा रहा है कि इस मीटिंग के अंदर एक मंत्री महोदय जिनका नाम आनंद शुक्ल है वो भी मौजूद थे। जब ये दोनों आपस में भिड़ गए तो वो चुपचाप यहां से निकल गए। पहले आप ये पुलिस की तस्वीर देखिए भगदड़ वाली अधिकारियों की, फिर उसके बाद आपको आनंद शुक्ल के बारे में कुछ बताते हैं।
वो वाली सर है सेकंड वाली इधर है।
हाँ सेकंड वाले पीछे लगा लो। थोड़ा सा हट जाइए भाई। तो घुमा के बैक करा लो इधर से। अरे ऐसा ही घुमावा ना यार। भैया। इधर घुमा के बैक कराओ। घुमा के सीधा कर लो। इधर लगाओ इधर।
आज जो है यहाँ जो है।
ठीक है।
देख लिया आपने तस्वीरों में। अब आनंद शुक्ल का जिक्र कर लेते हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपके सामने बताया था कि एक वीडियो वायरल हो रहा है, बलिया से जो है मंत्री होते हैं, नाम है आनंद शुक्ल, योगी सरकार के। उन्होंने कहा जो ममता बनर्जी है वो देशद्रोही है, वो बांग्लादेशियों को भारत में बसाती है और उन्हीं के जरिए वो सारे बवाल कराती है और उन्हीं के दम पे वो जीतती है, रोहिंग्याज को ला ला के उसने बसा लिया है। तो मतलब कोई भी अच्छे बोल वाला आदमी यहाँ मिलता ही नहीं है, पता नहीं इधर जाते ही सबके मुंह से नफरत ही निकलने लग जाती है। अब चलते हैं दूसरी तस्वीर की तरफ। ये तस्वीर पश्चिम उत्तर प्रदेश के अमरोहा से सामने आ रही है। हिंदुस्तान अखबार की रिपोर्ट के हवाले से खबर हम आपके सामने रख रहे हैं। वीडियो हमारे पास है नहीं, अगर होता भी तो भी हम इस वीडियो को यहाँ पे नहीं दिखाते, क्योंकि आप सोचिए वो उसकी पर्सनल लाइफ है, लेकिन पर्सनल लाइफ को वो ऑफिस लाइफ में जी रहा था, ये बड़ा सवाल है। बताया जा रहा है जिला स्तर का कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता है, उसका एक वीडियो वायरल हो रहा है। कल बुधवार से वो वीडियो वायरल होना शुरू हुआ है। वीडियो में ये किसी महिला के साथ रंगरलियां मनाते हुए दिखाई दे रहा है और वो भी पार्टी ऑफिस के अंदर दिखाई दे रहा है। वीडियो वायरल होने के बाद पत्रकारों ने कई बीजेपी नेताओं से संपर्क किया तो सबने मुंह बंद कर लिया, किसी ने कुछ बोलने की कोशिश नहीं की। इसके अलावा जब पुलिस से बात की तो पुलिस वालों ने भी कहा हमारे तो ध्यान में ही नहीं है जी, हमें ना पता क्या चल रहा, हमारी जानकारी में कुछ नहीं है, हमने नहीं देखा वीडियो, तुमने नहीं देखा होगा। इसके अलावा जब हिंदुस्तान अखबार के पत्रकार ने जो पश्चिम उत्तर प्रदेश के क्षेत्रीय प्रभारी हैं, उनसे बात की, जेपीएस राठौर उनका नाम अखबार में छपा है, तो उन्होंने कहा जी मेरी जानकारी में नहीं मामला, जब मेरी जानकारी में आगा तो हम लोग इसकी जांच कराएंगे। लेकिन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक कि मामला तो पंद्रह दिन पुराना है और ये मामला लखनऊ तक पहुंच चुका है और इस नेता को लखनऊ बुला के इसकी क्लास लगाई जा चुकी है, झाड़ पिलाने के बाद इसको पार्टी से निकाला जा चुका है, लेकिन पब्लिकली इसका नाम इसलिए सामने नहीं आने दिया जा रहा है क्योंकि इससे सिर्फ इसी का नाम गंदा नहीं होगा, भारतीय जनता पार्टी का यानी कि पार्टी पार्टी स्तर पर भी काफ़ी फजीहत होगी, क्योंकि रंगरलिया तो आखिर ऑफिस में ही मना रहा था पार्टी के दफ्तर में। पर आप देखिए साहब, भाजपा वाले हैं तो क्या पार्टी में ऑफिस में रंगरलियाँ नहीं मना सकते? इनके दिल नहीं है क्या? इनके जज्बात नहीं हैं क्या? और मौसम भी आजकल ठंडा है, चार पैक लगाने के बाद कुछ करने का मन भी तो होता होगा नेताजी का, और वैसे भी चारों तरफ सत्ता है तो उसका भी तो नशा कुछ नशा होता है ना। अगली तस्वीर का रुख कर लेते हैं। अब ये तीसरी तस्वीर आपके सामने रख रहा हूं जो आ रही है गोरखपुर से। जी हाँ, गोरखपुर की एक अदालत है, उसने भाजपा सांसद कमलेश पासवान को एक साल की सज़ा सुनाई है, साथ में दो हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया। जुर्माना अदा ना करने पर सात दिन ज़्यादा सज़ा काटनी पड़ेगी। क्या है पूरा मामला, थोड़ा सा देख लेते हैं। गोरखपुर की एडीजे हैं, जाम है उनका नम्रता अग्रवाल, यानी कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज हैं वहाँ की, अपर ज़िला जज कह सकते हैं इनको हिंदी में, नम्रता अग्रवाल इनका नाम है। इनकी कोर्ट ने फैसला सुनाया कि जो बांस गांव से भाजपा के सांसद हैं कमलेश पासवान, उनको एक साल की सज़ा सुनाई जाती है और साथ ही उन पर दो हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाता है। जुर्माना ना अदा करने पर उनको सात दिन की सज़ा और काटनी पड़ेगी, लेकिन खड़े खड़े उनको जमानत भी मिल गई। आप जान रहे हैं एक साल की सज़ा का मामला है तो जमानत तो मिल ही जानी थी, और अब इसके पास अपील करने का भी मौका है, हो सकता है आगे जाके इस मामले में बरी हो जाए। मामला क्या था वो जान लीजिए। अट्ठारह दिसंबर दो हज़ार चार का वक्त था जब इन्होंने नाका जंगल रेलवे स्टेशन के पास ट्रेन रोककर जाम लगा दिया। तो चक्का रोककर जाम लगाने के आरोप में इनको दोषी पाया गया और अदालत ने अब इनको ये सज़ा सुना दी है। उस समय कमलेश पासवान बताया जा रहा है समाजवादी पार्टी के विधायक हुआ करते थे। मतलब नेताओं का कोई धर्म नहीं होता, सीट पे बने रहना है, आज इस पार्टी के कल उस पार्टी के, धर्म कोई है नहीं, कहीं भी ले जाइए बेधर्म के होते हैं। और असल में करे भी क्या, इतना लाखों करोड़ों रुपए लगा के चुनाव लड़ते हैं, उसको कैश भी करना होता है, तो कुछ तो वसूल करें, सत्ता के साथ बने रह के। उस वक्त इनके खिलाफ गुलरिहा थाने के अंदर ट्रेन के चालक और ट्रेन के गार्ड की ओर से एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इस मामले में इनके साथ एक और आरोपी थे जो पूर्व पार्षद हैं, राजेश कुमार, उनको भी एक साल की सज़ा और दो हज़ार रुपये के जुर्माना की का आदेश सुनाया गया है। कुल मिला के तीन खबरें उभर रही थी, मुझे लगा कि आपको रूबरू कराया जाए। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।